मेरा नाम है जोती स्वागत करती हूं अपने चैनल जोती जाइडिया में देखिए बहुत दिनों के बाद जो है वीडियो बना रहे हैं और मेरा जो आज का टॉपिक है वह है चाइनीज केलेंडर को कैसे यूज करना है उसके उपर हमारा आज का वीडियो है देखिए सब आज का वीडियो बहुत ध्यान से देखिए और आज का वीडियो देखने के बाद आपकी सारी जो दिमाग में गलत खेमी है वह सारी खतम हो जाएगी और मेरा यकीन माने कि चाइनीज कैलेंडर अपने आप में एक बहुत अच्छा जैनल प्रेडिक्शन का एक जो है मीडिय एक तो आपके पास आपकाاج लापटॉप आपका मॉबाईल आपका पीची जो कुछ की है जिसमें भी आप देखना चाहते है उस चीज को आप यह अपने पास रख लिजेगा अगर अभी अभी अबेलेबल नहीं है और आपके पास एक ही मॉबाईल जिसमें आप मेरा वीड पता होनी चाहिए ठीक है डेट ऑफ वर्थ में आपको बिल्कुल गन्फ्यूजन नी होना है जो जब पैदा हुआ था ना तो डेट ना मन्त ना एयर किसी चीज में कोई चेंज गरने की ज़रूत नहीं है आप तो जब पैदा हुए है वो बस आपको पता होना चाहिए ठीक है जब कोई देट बट अब आते हैं बारी कंसी आपने कब किया तो यह मुष्किल हो ड़्यूंस की क्यों किया उस्का कोई जवाब किया इसका जबाब है और कंसीव कब किया कि अपकी जो अलैंप्य होती है लास्मेशन जो होता है आपका उस सब स्बगी के बाद से लाह उसके प्लस 15 देज 15 देज बात से जब उन करेंगे 15 देज भी ले सकते हैं और 15 देज के आगे से आप को इसी भी तारीक चूज कर लिजे वो सब आपका जो है अब कुछ लोगों को तो बहुत जादा इस चीज के बारे में पता भी होता है कि उन्होंने कब कंसीब किया है तो यह बह अब जैसे ही आप उसमें अपना date of worth of conceiving जो है date अपना उसमें डालेंगे आपके पास prediction का आ जाएगा और वो आपको प्रोवाइट करेंगा आपका lunar age देगे lunar age और lunar conceiving month अलग होता है जो आपको इन दोनों की detail दाने के बार मिलेगा वो आप खुद से नहीं निकाल सकते जो है round round process है उसका तो वो आप मत निकालेगा simply मैंने एक video add करूंगी में आगे जिसमें आपको क्या करना है आपको अपने computer पर जाना है सबसे फर्स्ट आप मेरा description भी चैक कर लिजे का उसके लिए computer पर जाना है आपको Chinese calendar type करना है Chinese calendar जैसे ही आप टाइप करेंगे आपको बह चीजें डाल देनी है और जैसे ही आप डालेंगे वहां आपके सामने एक window पिल जाएगी और वहां जाके आप देख लेजेगा अब इसके बाद भी कुछ लोगों का confusion आता है कि yearly change होता है क्या है ना yearly change अरे भही आपको सिख क्या करना आपको तो कुछ करना ही नहीं है आपक पाना है वह आपका lunar age और अगर आपको अपना lunar age पता है lunar conceiving month पता है सिर्फ यहीं पता होना जरूरी है उससे year के according कोई भी difference नहीं आने वाला है इस चीज़ को आप लोग दिमाग में रख लीजेगा आज कभी बहुत लंब होने वाला है और आगे जो आप वीडियो देखने और द्यान से समझेगा और इसके बाद भी कोई एक बार देखिए दो बार देखिए चीजों को नोट करेगा I think कि आपका जो प्राब्लम है वो सबकुछ जो है सुट आउट हो जाएगा Okay thank you bye bye आप देखे आगे सबसे पहले आपको क्या करने आपको खोले नहीं Google का पेज आप अपने मोबाइल पर भी इस चीज को ओपन कर सकते हैं और यहां आपको गूगल सर्च पे जाकर एक आपको टाइप करना है चाइनीज केलेंडर बहुत सारी इस तरीके की चीज़ें आपके सामने आएंगे ले पिक्टर डाली हुए हैं आपको उन सब के पशेवरों में नहीं पढ़ना है आपको सिर्फ चाइनीज कैलेंडर तू वाइट्स आपको टाइप करना है यह देखें यह मैंने डाल दिया इसके बाद में आप फर्स देखेंगे इस सबसे फर्स आपके सामने इस अमें आपके वाठर एक्सपैक्ट वाला भी हमको नहीं करना है है यह बहुत सारे है इन पे आपको सो समझ कर ही जाना है एदरवाइस आप यह देखें हमको खोलना है यह yourchineseastrology.com ठीक है और एक और मैं बताती हूँ अगर शायद कुछ और भी हो सकते है क्योंकि मुझे भी काफी टाइम होगा इस चीज़ पे गए हुए तो मैं आपको बताऊंगी सबसे पहले मैं एक बार में पहचान जाऊंगी yourchinese वो Chinese calendar को लेकर ही उसमें होता है I hope आपको clear देखे रहा होगा यह देखे यहां आपको कुछ नहीं करना है मैंने क्या कहा आपको सिर्फ सबसे पहले दो word टाइप करने है Chinese calendar और उसके बाद में आपको your Chinese astrology पर ही जाना है ठीक है मैं description में इसका एक map बना दूँगी जिसके आपको पहुचने में बहुत एजी रहेगा यहां आप अपना देखे date of birth जो है आपको choose कर लेना है date of birth में आप सबसे पहले यहां से अपना जो है year choose कर लेजेगा 97 है यहां 92 90 जैसे मैंने 89 choose किया 89 का जैसे मैंने September choose किया then मैंने 20 date set किया यहां पर conception date आप देखे conception date को लेके लोगों को बहुत जो है issue आता है conception date आपको क्या करना है जैसे कि last month की 10 को आपका LMP आपको निकालना है LMP के after LMP के 15 days बाद after LMP के 13 days बाद यह से June चल रहा है पिछले मंत में हम चले जाते हैं यह तो मई में है तो मई के हम मान लेते हैं कि 10 को आए था उसके 15 days बाद है ना जैसे आपका suppose आज कितनी है 9 और suppose आपका 9 को ही आता है तो लास्ट मई के 9 के हम 15 दिन आगे चलेंगे एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नो नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा है ना 23 के बाद आपको इसा भी डेट आप चूज कर सकते हैं जिसमें आपको लगे कि वह हां आपने इस दिन जो है कुछ मतलब इसके एक दू दिन पहले है या इसे कुछ मतलब किया था ठीक है तो जिसमें 24 चूज कर लिया 5th month का अब हम यहां पर प्रैडिक्ट पर जाएंगे अब यह देखें इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा अब आपको क्या कर लेना है सबसे फर्स्ट जो आपके सामने यह जो इन्फोमिशन निकल के आएगी इसको आपको एक पेपर और पैन ले लेना है क्योंकि यही आपके लास्ट तक बहुत काम आने वाली चीज है आपको देखें सबसे पहले आपको क्या कर लेना है कि चाइनिज जाएडिक यानि कि आपका जो मार्क है ऑक्स ऑक्स का मतलब होता है कि अगर कुछ मतलब मेल वाली चीज अगर आपके आ रहे है तो आपके मेल होगा ठीक है यह इसका सिंबल है चाइनिज कालेंडर में ठीक है तो सबसे फ़से आप इससे भी पहचाना है वेस्टन डेट वेन वेवी कंसीब्ट तो मैंने देखी कंसीब डेट क्या लिखा था मैं में में लिखा था लिकिन इसके अक्वाडिंग मेरा कंसीब्ट बदल गया आप इसको नोट कर लिजेगा लुणार डेट में बेवी कंसीब्ट मेरा आ रहा है फ्रस्ट लुणार मन्त & 6th zlunar day इसके बारे में भी मैं आप यह आपको बता दूंग meinetner बताया हुऊ है कि lunar month क्या होता है lunar day ये आप खुद से भी निकाल सकता है और इसमें से भी निकाल सकता है तो आप इसमें first lunar month ले लिजेगा ज़नि ज़िसे लन्थ मन्त को select करें गे month पे जाएंगे ये देहिए lunar age है तो आपका lunar age इसमें बता रखा है लुनार एज एक बर को पता होना चाहिए यहां अर जैसे 30 बता रख व albums होकि हा है। छीज़िए आपने नोड कर लिले तब आप इसे का मजब है न के लिए है। से देखें जो आपने find out किया है समझ रहे हैं आप मेरी बात में क्या कहना चाहरी हो कि आप क्या करते हैं कि अपनी date of worth यहां से देखी अपना conception month इसमें से देखा और आप पता लगा लेते हैं और फिर कहते हैं कि गलत है जी नहीं बिल्कुल गलत नहीं आप इसके according चलेगा जो तो यह हमें पता ही रहा है पहले से थर्टी बाले पर अब यह next तेके क्या पूछ रहा है lunar month at conception तो lunar month क्या आ रहा है lunar month क्या आ रहा है when we conceive lunar month आ रहा है first तो हम first बाले पर जाएंगे यह दिखें first number यानि यह वाली रौ हमें follow करनी है और date इतनी follow करनी है तो यह इस तरीके से दे वीडियो आज तक YouTube पे नहीं है आप लोगोंने काफी सुना होगा कि calendar देख लेजेगा calendar देख लेजेगा calendar से आप नहीं पता लगा सकते हैं आपको जो है lunar age वाला lunar month वाला calendar ही चाहिए और यहां से आप निकाल जाएगा आप चाहें तो मैं इसको इसका जो मैप है कि आपको क क्या करना है फिर आपको क्या करना है कि आपको easy going हो जाएगा तो I hope आपको अपको समझ में आ गया होगा कि क्या करना है इस चीज को आप नोट के लिए लिए योर चाइनीज एस्ट लोजी ठीके एक मैं आपको लिए एक सिंपल सा बना देती हूं एक्चल में बेट करिएग सबसे पहले देखे आपको क्या करना है सबसे पहले आपको जाना है सबसे पहले आपको जाना है सबसे पहले आपको जाना है सबसे फ़स्स ऐब UP वहां जाना है सिर्फ ए चाइनिस चालेंडर सिद्धेडर करना है। उसके बाद में आपको Chinese astrology करकर जो आ रहा हो बहुत सारे option आएंगे आपके सामने आपको किसी पे नहीं जाना है सिर्फ और सिर्फ Chinese astrology पर जाना है वहाँ जाकर जैसे आपको क्लिक करेंगे आपके पास option आजाए कर आपको date of birth दालना है और अपना conception date डालना है या आपका जो LMP होगा LMP के 15 days आगे का कोई साभी date आप जो है मान सकते हैं इसके लिए इसके बाद में result आपके सामने आजाएगा और वहाँ आपको कर लेना है फ्रेंड नोट कर लेना है क्लिरली आपको नोट कर लेना है वहाँ पर क्योंकि यह चीज़ है एक बर मिस हो जाती है और इसके बाद में यह automatically वैसे तो आपको correct result दिखा देगा और अगर नहीं भी जो है यह दिखाता है तो इस चीज़ से आपको कोई भी कैलेंडर जैसे आपको यहाँ पता चल गया कि आपका जो लुनार एज है वो 30 है और लुनार मन्त है वो जो है आपका first है ठीक है अब आपको अगर इतनी चीज़ पता चल गये तो यह देखे आप तो यह दो थेखें यहен चाहिए यहां जाके डालोंगी चायनी कैलेंडर जैसे ही में डाल रही हूँ हो है यहां जाकर चैनिम्स कैलेंडर खोल कर दोocystते हैं तो अगर आपको ऐसा डाउटेगी यह यहां यहां प्रॉल मुछ ऑन्रह प्रॉप क्या रोप्र्विम ओर है आफ देखें में एम्हास ब्ट्र चालेंडर की हहाँ यह देख है ओप क्युम्हें हो थीज़ थोड़ा स्रभड़ा पृप月 अगने नगने टाइम है यह सन थीज़ाश देख फीज़रा है जैसे चलेगि एवakukan तो कहीन हरो pillar मैं से टाहला फरकी यहां भी इनका चल्ड है हमको चहिए एक चल्ड में यह मैं हटा देते हूं सॉरी एड़ी के सेल करने के परपस है कि इन्होंने बताया है इसमें क्या है सही चीच को खोजना बहुत बड़ी चीच है और यह बहुत शोड़ करने बहुत है उन्हों भुष। तुम्लम सेल का भुवरी मने मैं संटि तुम्नलक कहता है मैं वाट Oops. मेरे सामने एक छोले इसमें आपको पता है कि आप पुरना देखा था तो आपकीश थी 30 यह देखिए यह तो इहां 30, 30 वाले में मन्त कौन सा था, 1st, ठीक है, 1st लुनार मन्त था, और लुनार एज किती थी 30, तो 1st वाली लाइन में हम 30 के पाँ चले जाएंगे, और यह देखें 30 के सामने क्या दिखा रहे हैं, बोई दिखा रहे हैं, जो चीज भाही दिखाई थी, तो मैंने क्या कह आपको बहुत से लोग कहते हैं, मैंने बहां देखा था, तो गल बता रहा था, बहां देखा था, तो बाय बता रहा था, नहीं भाई आपको सही डायरिक्शन की ज़रुए है, और सही डायरिक्शन मैंने के कोशिश की है, तो I hope कि आप सब भी को यह सारा जो है method समझ में आय कि वीडियो जब चल रही होती है तो नीचे की तरफ एक arrow बना होता है वहां जाके आपको क्लिक करना है वहां जाके पूरा information आपको जो है मिल जाता है अधर वीडियो का भी आपको मिल जाएगा ठीक है फ्रेंट तो वहां जाके भी आप चेक कर लिजेगा इसमें कंसेप्शन कर देट निकालने के भी मैंने काफी वीडियो बनाय वहां जाके भी तो आपको अपना जो है करेक्ट लुनार एज और लुनार मन्त अब देखे कुछ लोग है यह देखे एक मिनट कुछ लोग इससमें कंफ्यूज होंगे मैं बता देती हूं कि जैसे आप यहां गए अब यह देखे आपको क्लिरली पता चला है यह बेबी सेंटर का है यह विकीपीडिया का है यह पोक्रेला का है यह मॉम जंक्शन का है इन सी जों पर आपको जाना ही नहीं है बिल्कुल नहीं जाना है आपको जहां जाना है वहां मैंने आपको पहुचा दिया है और अगर आप भी नहीं पहुच पाते हैं, तो प्लीज, मैं कुछ नहीं कर पॉँँगे, ये दखें, यौर्य चाइनीजर्ज एस्टरलॉजी, अब ऐसा मद कह जाएना, मैम, आपने तो चाइनीज एस्टरलॉजी ही बिताया था, तो हम तो वहीं जाएंगे, तो ऐसा मत करिएगा थोड़ास अपना कॉमन सेंस भी आप लोग को यहाँ पर यूज करना है तो हाई होप आज का वीडियो आपके समझ में आया ही होगा चलिए आगे बात करते हैं